Hello friends, I am Aditya and welcoming you all in our online learning platform. आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के साथ पॉलिटी डिस्कस करूंगा। इस वीडियो में मैं syllabus तो डिस्कस करूंगा ही करूंगा, उसके साथ ही साथ मैं यहाँ पे इंट्रो भी आपको पॉलिटी का पूरा दे दूंगा कि आखिर कैसे, किस अप्रोच के साथ हम पॉलिटी को पढ़ेंगे। पहली चीज़। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि आखिर हम कैसे पढ़ेंगे, कब पढ़ेंगे, ये सब चीज़ों को मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और आपको मैं एश्योर कर दूं, बिल्कुल श्योर कर दूं यहाँ पे कि ये जो हमारी पॉलिटी की सीरीज़ चलेगी, पॉलिटी की क्लासेस होगी, वो बाइलिंगुअल होगी, ठीक है। इसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे कि क्लासेस बाइलिंगुअल है नहीं है, इसके लिए बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं होना है। हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए मैं बता दूं कि पॉलिटी राज व्यवस्था आप सभी जानते होंगे, इंट्रो परिचय एंड syllabus में आपका कि क्या पूरा पाठ्यक्रम है, मतलब क्या हमारा syllabus है, उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए विदाउट एनी डिले अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मॉड्यूल को समझ लेते हैं कि हम किस मॉड्यूल में पूरी सीरीज़ को पढ़ेंगे, यहाँ पे चीज़ों को सीखेंगे, पॉलिटी आखिर किस प्रकार हम समझ पाएंगे, इन सभी बातों को हम यहाँ पे ध्यानपूर्वक समझ लेंगे। और देखिए एक चीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप बिल्कुल कॉपी पेन ले करके बैठ जाइए, जिससे कि आप जो syllabus है उसको पहले नोट कर लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग हम आगे पढ़ेंगे, सीखेंगे चीज़ों को। देखिए मॉड्यूल में क्या है, सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, वीडियोस जो आएंगी, जो लेक्चर्स आएंगे, वहाँ पे हम कॉन्सेप्ट एंड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को वहाँ पे हम डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद हमारा काम क्या होगा, हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे हम, वो क्वेश्चंस किस फॉर्म में देखेंगे, हम यहाँ पे एमसीक्यू फॉर्म में देखेंगे, ठीक है। देखिए ये जो पॉलिटी की पूरी सीरीज़ होगी वो आपकी जो इंडिया की सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं एंड वेरियस जो वनडे एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए हेल्पफुल होंगी। बट मैं आपसे ये कहूँगा आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक पढ़िए, आपको कोई यूपीएससी का एग्ज़ाम देना नहीं है, अभी एंट्रेंस एग्ज़ाम ही देना है आपको, तो आपके लिए ये एनफ होगी। देखिए syllabus यही होता है नियर अबाउट, जैसे भी एग्जाम्स हैं, CHSL हुआ, सीजीएल हुआ, जो भी एग्जाम्स होते हैं, बट जो क्वेश्चंस का लेवल होता है वो थोड़ा सा वेरी करता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बेसिक्स से चलेंगे और मैं हमेशा से बोलता रहा हूँ आपको कि बेसिक्स को हम कभी नहीं भूल सकते। क्वेश्चंस बेसिक्स से ही आते हैं, थोड़े से ट्विस्ट कर दिए जाते हैं, आप गलत करके चले आते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। मुझे उम्मीद है यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई होंगे। अब मैं आगे चलता हूँ। देखिए आगे अब syllabus पे आते हैं कि हमारा syllabus क्या है और कैसे हम इसको डिस्कस करेंगे। देखिए हमारा सबसे पहला टॉपिक क्या है हमारा syllabus में, the making of the Indian constitution and the constituent assembly, भारतीय संविधान का निर्माण एवं संविधान सभा। इसको हम बिल्कुल आराम से, बिल्कुल बैकग्राउंड इसकी समझेंगे कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की, कब मांग उठी थी कि हमारा संविधान कब बनेगा, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कब बनेगा, किस प्रकार बनेगा, कौन सी कमेटी इसको बनाएगी, कौन से लोग उस कमेटी में होंगे, इन सभी चीज़ों को हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझेंगे। देखिए किसी भी चीज़ की एक बिल्कुल डिटेल्ड वे में बैकग्राउंड होती है, तो उसी बैकग्राउंड को हम शॉर्ट फॉर्म में और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके, उनको हम समझेंगे। क्लियर है ये टॉपिक। हमारा दूसरा syllabus में टॉपिक है sources of the Indian constitution.
अब देखिए, कोई भी चीज़ बनती है, जैसे भारतीय संविधान की अगर हम बात करें तो उसके बहुत से स्रोत हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया के संविधान का स्रोत है, वहाँ से क्या लिया गया है, जापान है, फिर आपका साउथ अफ्रीका है। तो इन सब चीज़ों को, इन सब देशों के जो संविधान से जो भी प्रावधान लिए गए हैं, जो भी प्रोविजंस लिए गए हैं, उनको हम अपने वीडियोस के माध्यम से डिस्कस करेंगे और उन पे बेस्ड जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, उनको हम वहाँ पे कवर करेंगे। क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करते हैं, देखिए sources of the Indian constitution में हम जो डोमेस्टिक सोर्सेज हैं और जो फॉरेन सोर्सेज हैं दोनों को इंक्लूड करेंगे। जैसे 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है वो भी एक बहुत बड़ा सोर्स है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, तो उसको हम नहीं भूल सकते हैं। ठीक है, दोनों बातें क्लियर हैं। आगे देखते हैं, हमारा थर्ड पॉइंट है प्रियम्बल। प्रस्तावना को हम कैसे भूल सकते हैं, ये बिल्कुल भूलने की चीज़ ही नहीं है। ठीक है, इसको मतलब हम पॉलिटी में अगर अपने प्रियम्बल को अगर नहीं इंक्लूड करें तो फिर कैसे हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। प्रियम्बल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या-क्या बदलाव हुए, क्या-क्या चेंजेस हुई, कौन-कौन से अमेंडमेंट के थ्रू इसमें चेंजेस हुआ, ये सब हम डिस्कस करेंगे। प्रियम्बल क्या है, कहाँ से लिया हुआ है, इसकी कॉन्सेप्ट क्या है, इन सभी चीज़ों को हम बिल्कुल डिटेल में समझेंगे। हमारा फोर्थ पॉइंट है शेड्यूल्स, अनुसूचियाँ। अब हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं आप सभी जानते हैं। जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें 8 थी, आज कितनी है, 12 है, यानी कि वर्तमान समय में 12 अनुसूचियां हैं। बारहों अनुसूचियों में क्या महत्वपूर्ण है उन सब चीज़ों को हम ध्यानपूर्वक देखेंगे। एक तरीके से सभी महत्वपूर्ण है, लेकिन किससे अधिक क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावनाएं रहती हैं उनको हम थोड़ा ज़्यादा ध्यान देकर पढ़ेंगे, ध्यान देकर सीखेंगे। अगला देखते हैं, हमारा है अगला टॉपिक सिटीजनशिप, नागरिकता। हमारे भारतीय संविधान में जो पार्ट सेकंड आता है, जो आर्टिकल 5 से लेकर 11 तक चलता है, वहाँ पे हमको क्या मिलता है, सिटीजनशिप, नागरिकता देखने को मिलती है। उसके क्या प्रोविजंस हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे कि भारत में किस आधार पर किसी व्यक्ति को सिटीजनशिप मिल सकती है, कौन से बेसिस हैं जिनके बेस पे उनको किसी भी व्यक्ति को जो है वो भारत में नागरिकता मिल सकती है, कौन से प्रोविजंस हैं, कितने प्रकार के प्रोविजंस हैं, इन सब चीज़ों को हम बिल्कुल डिटेल वे में इन सब कॉन्सेप्ट को हम समझेंगे। आप उसके लिए परेशान नहीं होइए, अभी इसको ध्यानपूर्वक या स्क्रीनशॉट लेके या अपने कॉपी पे नोट करके आप सिलेबस को नोट कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद हमारा सिक्स पॉइंट है हमारे सिलेबस में फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार क्या है, कहाँ पे ये वर्णन है, इसका भारतीय संविधान में कहाँ पे डिस्क्रिप्शन मिलेगा आपको, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट्स हैं। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है। आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक यहाँ पे हमको इस सेक्शन में यानी भारतीय संविधान के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के थर्ड पार्ट में आपको फंडामेंटल राइट्स मिलता है, मौलिक अधिकार मिलता है वहाँ पे। तो देखिए इसको हम डिटेल्ड वे में इसको कैटेगराइज करेंगे। राइट टू फ्रीडम है आपका, फिर आपका राइट टू एजुकेशन है, फिर राइट टू इक्वालिटी है, वेरियस टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो इनको हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। अब देखिए, अभी मैं यहाँ पे बिल्कुल आपको डिटेल नहीं बता रहा हूँ, मैं लेक्चर्स में पूरे अच्छे तरीके से आपको वहाँ पे डिटेल्ड वे में एनालिसिस करके आपको बताऊंगा। आप खुद मेरे साथ आप भी उन चीज़ों के एनालिसिस करेंगे कि क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और कहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। आगे देखते हैं, directive principles of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अब देखिए हम 35 तक आ गए, उसके बाद आर्टिकल 36 से यानी अनुच्छेद 36 से लेकर के अनुच्छेद 51 तक जो है वो हमारा राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं। अब वो उसमें इंपॉर्टेंट कुछ आर्टिकल्स हैं, उसको भी हम समझेंगे। अब जैसे हम एग्जाम्पल, अ, के तौर पे देखते हैं, आर्टिकल 44 है हमारा यूनिफॉर्म सिविल कोड, उसको समझेंगे हम। आर्टिकल 48 ए है हमारा जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, उसको समझेंगे। वेरियस जो भी इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, आर्टिकल्स हैं, उनको हम बिल्कुल समझेंगे, बिल्कुल डिटेल वे में समझेंगे। आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है, तो आप बिल्कुल, अ, कंफर्म रहिए कि आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप एक आशा के साथ, एक उम्मीद के साथ हमसे जुड़े हैं, तो आपके उस उम्मीद और आशा को हम पूर्ण करेंगे, ठीक है। कोई परेशानी आपको नहीं होगी। अगला पॉइंट देखते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़। अब देखिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ हमारी जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, ग्यारह जो है ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं हमारे, और उनको हम सीरियल वाइज करके देखेंगे क्योंकि उनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कहाँ से लिया गया है ये कॉन्सेप्ट, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। उससे बेसिस यानी उसके बेस जितने भी क्वेश्चन होंगे उन सबको हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखेंगे। अब हम अगला टॉपिक देखते हैं कि हमारा अगला टॉपिक क्या होगा। हमारा अगला टॉपिक होगा ninth topic, president and vice president, राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति। संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट से रिलेटेड क्या प्रोविजंस हैं, किस आर्टिकल में उनका पोस्ट है, पद है, कैसे निर्वाचन होता है, कैसे इलेक्ट किए जाते हैं वो, उसके बाद क्या प्रोसेस ऑफ इलेक्शन है, सिंगल ट्रांसफरेबल से होता है, फिर कौन से प्रोसेस से उनका जो इलेक्शन होता है, इन सभी चीज़ों को, फिर उनको कैसे, अ, हटाया जा सकता है, यानी महाभियोग उनके ऊपर कैसे चलाया जा सकता है, इम्पीचमेंट, इन सभी चीज़ों को हम बिल्कुल डिटेल्ड वे में समझेंगे। और एक चीज़ और, अब वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो वो कौन होते हैं, साथ ही साथ वो किस सदन के अध्यक्ष होते हैं, कहाँ मतलब किस प्रकार का वो वेतन प्राप्त करते हैं, इन सभी चीज़ों को हम समझेंगे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा, टेंथ टॉपिक होगा पार्लियामेंट, संसद। अब संसद है तो संसद आर्टिकल आता है 79 में, ठीक है, 79, 80 और 81। आपका पहले पार्लियामेंट आता है, फिर 80 में आपका राज्यसभा आता है, फिर 81 में लोकसभा आता है, ठीक है। यहाँ पे चीज़ों को हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझ लेंगे, कैसे क्या प्रोविजंस हैं, संसद कैसे बनती है, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, इन सभी चीज़ों को, इन सब के कॉन्सेप्ट को ध्यानपूर्वक पहले पढ़ लेंगे। उनके बेसिस पे, यानी जो कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करेंगे उसके बेसिस पे जो हमारा क्वेश्चंस बनेगा उसको भी हम डिस्कस करेंगे। हमारा अगला टॉपिक हुआ उसमें high court and supreme court, उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय। देखिए इन दोनों को कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड भी बोलते हैं। ऐसे बहुत सी चीज़ें आएंगी जिसको हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए जैसे आर्टिकल 215 है, आर्टिकल 231 है, अनुच्छेद 215 है और अनुच्छेद 231 है। इन दोनों में क्या डिफरेंस है इसको मैं अभी छोड़ रहा हूँ, जब हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे क्लियर करेंगे, ठीक है। फिर सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट की, अ, जो, अ, ज्यूरिसडिक्शन है, अपीलिएट ज्यूरिसडिक्शन है आपका, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है, एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन है, इन सब चीज़ों को हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझेंगे वहाँ पे। ये सब इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, इनसे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। अब देखिए हमारा ट्वेल्थ टॉपिक है, ट्वेल्थ पॉइंट कह लीजिए, UPSC, election commission, finance commission, Panchayati Raj etcetera. देखिए संघ लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग, वित्त आयोग, पंचायती राज व्यवस्थाओं जैसे जो तमाम आयोग हैं, संस्थाएं हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। जैसे कैग हो गया आपका, अटॉर्नी जनरल हो गया, इन सब से रिलेटेड हम जो क्वेश्चंस बनते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनको भी डिस्कस करेंगे। हमारा अगला पॉइंट हो गया यहाँ पे इमरजेंसी प्रोविजंस, आपात उपबंध। देखिए संविधान में क्या इसके बैकग्राउंड रही है, कब लगाया गया, कितने समय तक लगाया गया, संविधान में किस आर्टिकल में इसका, किस अनुच्छेद में हमको यहाँ पे प्रोविज़न मिलता है, कितने प्रकार के, कितने टाइप्स के हमारे इमरजेंसी प्रोविजंस हैं, कौन इसे लगा सकता है, क्या इसे चैलेंज किया जा सकता है, क्या इमरजेंसी प्रोविजंस से हमारे आर्टिकल्स, अ, जो आर्टिकल यानी कि जो फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल हैं वो सस्पेंड किए जा सकते हैं। इन सब चीज़ों को हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझेंगे। हमारा अगला टॉपिक होगा, और देखिए ये लास्ट टॉपिक मैं नहीं कहूँगा, ये जो सिलेबस मैंने बनाया है ये एक बेसिक सिलेबस है, ये एक, मतलब मैंने एक क्राइटेरिया डिफाइन किया है जिसके हम आसपास चलेंगे। अगर कुछ ज़रूरत होगी तो कुछ एडिशनल टॉपिक्स को भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। हमारा फोर्टीन पॉइंट है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संवैधानिक संशोधन। यानी कि देखिए संविधान में किस प्रकार संशोधन किया जा सकता है, कौन संशोधन कर सकता है, संशोधन की प्रक्रिया क्या है, कितने प्रकार से भारतीय संविधान में संशोधन किया जा सकता है, इन सभी चीज़ों को हम बिल्कुल डिटेल्ड वे में समझेंगे कि संविधान में संशोधन करने की, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की जो पावर है वो किसके पास है, कहाँ से ये प्रोविजंस लिया गया है, इन सभी चीज़ों को हम समझेंगे। एक चीज़ और मैं बता दूं कि आप जब भी पॉलिटी पढ़ें तो कोई भी टॉपिक पढ़ें, आप उसमें एक चीज़ बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। आपको ध्यान ये देना है कि आप जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं, जो भी टॉपिक पढ़ रहे हैं, जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, उसमें ये देखिए कि उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड क्या है, कौन से आर्टिकल में है, कौन से पार्ट में है, कौन से शेड्यूल में है, क्या, अ, उसमें, अ, जो चेंजेस की गई हैं, क्या अमेंडमेंट किया गया है, क्या उससे कुछ रिलेटेड फैक्ट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट अदर फैक्ट्स को देख लीजिए। ऐसे पढ़ेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। पॉलिटी में और कुछ बहुत नहीं है। और देखिए मैंने इसीलिए नोट में यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि if needed additional topics will be discussed. हम आपको छोड़ेंगे नहीं, बीच में नहीं छोड़ के जाएंगे। जब हम आपसे जुड़ गए हैं और आप हमसे जुड़ गए हैं तो हम बिल्कुल आपके जो लक्ष्य है, लक्ष्य प्राप्ति तक आपके साथ रहेंगे और उसके बाद तो रहेंगे ही रहेंगे। तो ये हमारी कमिटमेंट है।
और इसी के साथ मैं आपसे ये कहूँगा कि आप बिल्कुल ईमानदारी से पढ़िए और इसी syllabus पे हम चलेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपके जो भी डाउट्स रहेंगे उन सबको हम बिल्कुल ध्यानपूर्वक यहाँ पे क्लियर करते रहेंगे, आपको कोई समस्या नहीं होने वाली है। साथ ही साथ एक चीज़ मैं और आपसे कहूँगा, जब इन सब चीज़ों को हम कवर कर लेंगे तो लास्ट में मैं इंपॉर्टेंट हंड्रेड एम सी क्यूज़ दूंगा, जो कि बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में, जिसकी बहुत ही मिनिमम नॉमिनल फ़ीस होगी। वो मैं फ़ीस बस इसलिए लगाऊंगा कि लोग उसे सीरियसली देखें, ठीक है। बहुत कुछ इसमें डिटेल में मैं नहीं जाना है, वो आपको मिलेगी, वो बिल्कुल परफेक्ट समय पर मैं दूंगा, उसके लिए आप लोग बिल्कुल क्वेरी नहीं करिएगा। जो एकदम परफेक्ट समय लगेगा कि हाँ आप, आपको दे देना चाहिए तो वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। I think अगर कोई भी डाउट हो syllabus से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और कोई अगर ऐसी क्वेरी हो जो आपको लगे कि हाँ वैलिड है, रीज़नेबल है, तो आप हम तक पहुंचा सकते हैं टेलीग्राम के माध्यम से या फिर जिस भी माध्यम से आपको उचित लगे वो हमारे तक आप पहुंचा दीजिए। तो ये थी हमारी पूरी syllabus और आपको मुझे उम्मीद है इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। और मैंने साफ साफ आपसे बोल दिया होगा कि हम एडिशनल टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। तो साथ ही साथ आपने ज्वाइन कर लिया हमारे कोर्स को, अपने रिलेटिव्स को जो आपके जान पहचान के लोग हैं उनको भी उनके एंट्रेंस एग्जाम्स के बेटर प्रिपरेशन के लिए उनको भी आप सजेस्ट करिए, उनको भी रिकमेंड करिए कि आप हमारे ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आप ज्वाइन करिए। और ज्वाइन करने के लिए मैं आपको नंबर बता देता हूँ, nine five one nine three eight three two seven two. मैं रिपीट करता हूँ, nine five one nine three eight three two seven two पे आप कांटेक्ट करिए। जिस भी कोर्स में आप इनरोल्ड होना चाहते हैं वहाँ पे आप इनरोलमेंट करा लीजिए, जिससे कि आपकी जो प्रिपरेशन हो वो बेटर हो सके। अभी आपके पास एनफ टाइम है, अभी हम शुरुआत करेंगे और धीरे-धीरे चीज़ों को बिल्कुल आराम से समझेंगे, बिल्कुल स्मूथली समझेंगे, बिल्कुल एक सिंपल सिंप्लिसिटी के साथ समझेंगे, सिंपल वे में। ये नहीं कि वहाँ पे कम्प्लेक्सिटी आपको नहीं मिलेगी, बिल्कुल सिंपली हम चीज़ों को समझेंगे। और मुझे उम्मीद है आप सभी समझ पाए होंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।